कि कि अ वेल्कम टू करिए निट मैसेल्फ सुरंद्र गुर्वानी हम डिसकर रहे थे명िंग की व्रकषी तो कि निमरीकल्स है वें और आपैक्स के वो सक्रसेथ देखां कि女 मेरीकल नूमबर ऑन टू लेस आप सेंट शेप हैं एंपली 2 करेश हाम गायर जोड़ी два गंए तो and ratio of intensities तो इसमें देखो आप क्या given है हमें केवल given है amplitudes का ratio तो A1 upon A2 given है यह ratio given है 2 is to 1 ठीक है अब यह amplitude अगर given है यहाँ पर तो आप से पूछा है maximum amplitude जिसको हम R से लिख सकते resultant amplitude को और minimum amplitude तो maximum amplitude पता है वो constructive interference में होता है वो होता है A1 plus A2 और minimum होता है A1 minus A2 ठीक है अब इसमें से हम A2 common ले सकते हैं तो यह हो जाएगा A1 upon A2 plus 1 मैंने A2 यहां से common लिया ठीक है और यहां से भी A2 common लेने तो यह आएगा A1 upon A2 ratio बना लिया हमने और रेशो गिवन है देख आप A1 A2 का रेशो गिवन है रेशो गिवन है तो इस रेशो को हम गया 3 is to 1 अब यहां पर से रेशो मेक्स एंपलीट्यूट कर निकालने के बाद आप से पूछा है रेशो आफ इंटेंसिती वह भी अपॉन R minimum यह भी स्क्वाइर के साथ बिकास इंटेंसिती एंपलीट्यूट के स्क्वाइर के डिरेक्टी प्रपूरिशन होती है राइट आर मैक्स और आर मिनिम की वैल्यू आपको पता है आर मेक्स और आर मिनिम का रेशो गिवन है निकाल लिए हमने वो है 3 is to 1 तो यह 3 is to 1 यहां पर पूट करते हैं और 3 is to 1 पूट करोगे फिर हमें करना है स्क्वाइर तो 3 is to 1 का स्क्वाइर कर देंगा आंसर आ जाएगा 9 is to 1 तो मैक्सिम और मिनिम इंडेंसिती का रेशो 9 is to 1 और मैक्सिम और मिनिम अम्प्लिटिूड का रेशो है 3 is to 1 तो यह एक अम्प्लिटिूड के रेशो का निमरिकल एक इंपॉर्टें निमरिकल है next देखो in an interference experiment two sources of light are used of intensities i and 4i find out intensities at those point where the phase difference of two waves superimposing are zero, pi by two and pi phase differences की value given है zero, pi by two and pi ये तीन points आपको given है जहाँ पर zero phase है वहाँ पर आपको intensity निकालनी है जहाँ पर pi by two phase है वहाँ पर intensity निकालनी है और जहाँ pi phase है वहाँ पर भी intensity निकालनी है resultant intensity और intensity जो given है वो देखो i1 की value तो है i और i2 की value है 4i तो हमें निकालनी है intensity तो normally जो resultant intensity होती है ir इसका मैं formula लिख दूँ पहले i1 plus i2 plus 2 under root i1 under root i2 cos phi यह common formula है common formula है किसी भी phase के लिए तो resultant intensity का यह formula हम यहाँ पर apply करेंगे और इसमें आपको क्या पूट करना है i1 की value पूट करनी i2 की value पूट करनी और five phase differences यहाँ पर तीन है तीनो one by one यहाँ पूट करेंगे तो सबसे पहला phase लेते हैं 0 five की value given है 0 आपको पता है cos 0 cos 5 मतलब cos 0 degree की value क्या होती है 1 तो ir resultant intensity क्या आजाएगी i1 की value पूट कर दी i i2 की value पूट कर दी 4i then plus 2 i1 की value है i और i2 की value है 4i under root में पूट कर दिया और cos 5 की value होगी 1 क्योंकि 5 0 है cos 0 की value 1 पूट कर दी तो यहाँ पर यह 4i plus i यह तो हो गया 5i फिर यहाँ पर आप देखो 4 का under root क्या होगा 2 2 और 2 क्या हो जाएगा 4 under root i under root i हो जाएगा i तो 0 के case में आपके पास resultant intensity आएगी 9i first case में तो 0 face पे answer है 9i ठीक है constructive interference होता है next देखो case b case b आपका आएगा जब face difference क्या होगा pi by 2 5 की value क्या होगी pi by 2 तो बताओ cos pi by 2 की value हमें cost सही होगा cost की value आप पूट करनी पड़ेगे तो सब के cost angle की value पता होने चीए तो cos pi by 2 की value आपको पता है क्या होगी 0 तो resultant intensity आजाएगी i r i1 प्लस i2 प्लस i2 तो i1 की value पूट कर देते हैं यह फाम्मला लगा रहे हैं i1 की value क्या है आई प्लस i2 की value है 4i प्लस 2 अंडरूड i अंडरूड 4i और cos 90 मदलब 0 तो यह वाला पार्ट तो पुरा 0 हो गया अब resultant मिला हमें 5i तो pi by 2 पर resultant आएगा 5i तो 5i resultant आएगा pi by 2 पर तो pi by 2 पर यह resultant intensity मिली आपको next थर्ड भी पूछा है इसमें थर्ड में क्या पूला है pi तो pi की value क्या होती है cos pi की value c put करते हैं phi की value रखेंगे pi और cos pi की value होती है minus 1 cos 0 की value 1 cos 180 की value है pi की value minus 1 तो यह भी हम formula put कर सकते हैं देखो ir की value क्या आजाएगी अगेन यह formula लगा रहे है i1 की value क्या i i2 की value 4i plus 2 यह under root i under root 4i इसको हम solve कर चुके है under root i under root 4i यह हो जाता है 2i और cos 5 की value minus 1 put कर देंगे हमें तो आगे तो add कर रहे हो तो क्या आएगा आगे तो आजाएगा 5i then यहाँ पर आएगा माइनेस का माइनेस से cost 180 की 1 value है तो माइनेस का 2 x 2 4i तो रिजल्ट आया आएगी तो 180 पर दो तो होता है destructive interference minimum intensity क्या आई और 0 degree पर होता है constructive interference maximum value क्या आई नाइन आई और पाइवाई 2 पर value है 5i ठीक है तो यह intensities का ratio interference के numerical के लिए अब देखो next find out the distance between two aperture which are placed at one meter distance from screen from fringes with one mm while wavelength of light used 5000 angstrom ठीक है अब जहां से देख लो बोला है distance between two aperture मतलब distance between two slits निकालना है small d आपको पूछा है इसमें और जो आपको formula पता है यहां पहले value देखते हैं क्या value लिखी है value क्या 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 दे रखी है distance of the screen गिवन है वन मीटर fringe width गिवन है वन मिली मीटर तो वन मिली मीटर को मीटर में कर सकते हैं वन इंटू टेंटू पावर माइनस थ्री मीटर हो गया ठीक है लेंडा गिवन ए 5000 आंग स्ट्रॉंग अ कि इसको भी मीटर में कर सकते हैं तो 5000 आंग स्ट्रॉंग मतलब 10 to power minus 10 meter ठीक है तो यह हमने पूट कर दिया डी बीटा लेम्डा और स्मॉल डी अब हमें चाहिए फॉर्मला आपको बता है बीटा का लेम्डा capital D upon small D capital D उपर आता है small D नीचे आता है तो small D का formula हो जाएगा lambda D upon beta इस formula में value put करेंगे तो हमें D की value मिलेगी दी पूचा था लेम्डा डी बाय बीटा तो लेम्डा के वने 5000 एंग्स्ट्रॉंग 5000 एंग्स्ट्रॉंग into 10 to power minus 10 capital D किता गिवन है वन इतो बन हो जाएगा और बीटा गिवन है 1 into 10 to power minus 3 ठीक है अब minus 3 minus 10 से cancel होगा तो minus 7 बचेगा और minus 7 यहाँ पर 3 0 cancel कर दो तो D की value आ गई 5 into 10 to power 3 0 कम कर दे minus 4 meter तो D की value आ गई ठीक है तो distance between two aperture पूछा था value मिल गई 5 into 10 to power minus 4 meter ठीक है next देखो the light of wavelength 5500 angstrom is falling normally on aperture of width 22 into 10 to power minus 25 centimeter find the angular position between two minima on both sides of central maxima ठीक है तो angular position पूछिए between two minima on both sides of central maximum आपको पता है diffraction में diffraction में screen पर जो pattern मिलता है central maxima इस तरह से मिलेगा फिर यह minima मिलता है इस साइड भी आपको minima मिलता है इस तरह से ठीक है तो यह देखो value यह है central maxima में central maxima यह है ठीक है central maxima राइट तो हमें चाहिए find the angular position between two minima minimum of the first minimum यह आएगा फस्सकेंड मिनिमा यह होगा दोनों साइड का मिनिमा यह होगा यह एंगल आप से पूचा है angular position पूचिए ठीक है तो यह है ठीटा यह ठीटा है और यह भी ठीटा है तो angular position क्या हो जाएगी टू ठीटा और ठीटा के value आपको पता है ठीटा के value होती है lambda by a तो angular position क्या होगी angular position जो बनेगी वो बनेगी टू ठीटा यह एंगूलर position टूटल आजाएगी टू ठीटा एंगल बोजिशन होगी टू ठीटा और ठीटा के value है लेमडा यह तो टू लेमडा यह हमें यह यह पर यूज करना है ठीक है तो लेमडा कितना गिवन है लेमडा गिवन है 5500 एंग स्ट्रॉंग तो 10 तू पार माइनस 10 और यह जो 30 स्लिट की width width of the slit width of the aperture गिवन है वो है 22 225 cm है सेंटीमेटर है सेंटीमेटर है हुं है क्या करना पढ़ेगा मिटर में अब हम कर सकते हैं में इसको फाइव अब हम 0 सॉल्ल कर ले तो जीरो में आप देखो फाइव इंटू यह दो 0 एरे 10 नटू पावर ठू तू पर माइनस टिन फ्रीए फाइव उपर आजाएगा तो देन टू पार मैंनस फाइव और यह माइनस टू आ जायगा तो टेन टू पावर टू तो आप देखो 2 और 2, 4, 4 zeros minus 5 से cancel कर तो minus 1 बचेगा minus 1 into minus 10 answer आजाएगा आपके पास 5 into 10 to power minus 11 तो एंगुलर पोजिशन पूची थी एंगुलर तो एंगुलर की यूनिट नहीं लिखनी है आपको याप पर यूनिट नहीं है एंगल की फारम में है तो वैल्यू आप लिखोगे 5 into 10 to power minus 11 और यूनिट आपको लिखनी है तो आप लिख सकते हो रेडियन तो तो यह अंगल पूचा है तो एंगल की यूनिट क्या होगी रेडियन तो यह डिफ्रेक्शन का नुमेरिकल था तीन नुमेरिकल है डिफ्रेक्शन का ठीक है तो अंसर आगे आपके पास का 5 into 10 to power minus 11 रेडियन क्लियर तो यह थी वर्क्षीट हमारी नेच्चर ओफ लाइट यह वे ऑप्टिक्स की दो वर्क्षीट हमने करी नुमेरिकल्स हमने किये इसके आज ठीक है तो मिलते हैं नेक्स सेप्टर में नेक्स वीडियो में नेक्स वर्क्षीट में तिल देल गुडबाई